कौन से क्वेश्चन में डाउट है? सेवनटीन नहीं हुआ ये क्वेश्चन, तो मैं सिर्फ वर्किंग नोट कर दूं तो हो जाएगा काम। चलिए सिर्फ वर्किंग नोट करेंगे इस क्वेश्चन का, पोस्टिंग आपने कर लेना है, ठीक है। लाइव क्लास में किसी बच्चे का हो गया तो बता दीजिए, डोर क्लोज कर देना। क्वेश्चन क्या कहता है पढ़ लेते हैं। वेरी वेरी गुड इवनिंग। कल की क्लास रखते हैं मॉर्निंग में टेन ओ क्लॉक, ठीक है। कोई क्लास तो नहीं है किसी की दस बजे सुबह? नॉन कॉलेज वाला बच्चा हो कोई बता दो फटाफट से, क्योंकि कल मुझे ऑनलाइन टेस्ट नहीं, उसका ऑनलाइन ले रहे हैं अभी तक, ऑफलाइन नहीं स्टार्ट किया उन्होंने। अच्छा चलिए कोई बात नहीं। तो कल मुझे आपका जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो स्टार्ट किया था लीज वाला, जिसमें लेसर और लेसी वाला पॉइंट था, वो कल हम खत्म कर लेंगे, ठीक है। और इम्पोर्टेंट भी एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा। टेन इयर्स अभी बच्चों ने ले लिया क्या? ले लेना ताकि क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओ। देखो एक एक अठारह को मशीनरी परचेज करा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो सबसे पहले एक एक दो हजार अठारह में आपने एम वन खरीदा, दैट इज सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। आगे कहता है उसके ऊपर हमने खर्च कर दिए पांच हजार रुपए स्पेंड कर दिए, तो इसमें प्लस हो जाएगा स्पेंड, कितने स्पेंड कर दिए पांच हजार। तो ये मशीनरी हमें सेवेंटी फाइव का नहीं पड़ा, ये मशीनरी हमें पड़ गया कितने का, अस्सी हजार रुपए का, ठीक है। आगे क्या कहता है, एक सात को addition were made amount forty thousand. Sir एक सात दो हजार उन्नीस में मान लेते हैं एम टू खरीदा, दैट इज कितने का खरीद लिया हमने, चालीस हजार रुपए का।
कहता है इकतीस तीन बीस में मशीनरी परचेज ऑन एक सात उन्नीस, यानी इसकी बात चल रही है, नहीं एक सात उन्नीस इसकी बात चल रही है। कहता है इकतीस तीन बीस में मशीनरी परचेज एक सात दो हजार उन्नीस, कॉस्टिंग बारह हजार, सोल्ड रुपीस ग्यारह हजार रुपए में। तो सर कॉस्टिंग बारह हजार, तो इसके दो टुकड़े करने पड़ेंगे, जिसमें से एक का कॉस्टिंग रहेगा बारह हजार रुपए कीमत का अलग कर दोगे, और दूसरा जो बच गया बाकी, तो चालीस में से बारह अगर हम माइनस कर देते हैं तो कितने बच जाएंगे, ट्वेंटी एट थाउजेंड। तो सर इस वाले का कॉस्टिंग का मतलब होता है जितने का खरीदा गया था उसे क्या बोलते हैं, कॉस्टिंग। तो ये बारह हजार का पार्ट आपने ग्यारह हजार में बेच दिया, कब, तीस छह दो हजार बीस में, नहीं सॉरी यहीं तक है, इकतीस तीन दो हजार बीस में। यानी सर इसमें से आपने इस वाले पार्ट को कब बेच दिया, इकतीस तीन दो हजार बीस में इसको बेच दिया, और कितने रुपए का बेच दिया इसको, ग्यारह हजार रुपए का बेच दिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एंड तीस छह को एक मशीनरी परचेज कर लिया ऑन एक एक दो हजार अठारह। तीस छह को एक काम किया, जो मशीनरी खरीदा था एक एक दो हजार अठारह, यानी इसकी बात कर रहा है, उसको बत्तीस हजार, कहता है कि कॉस्टिंग बत्तीस हजार, सोल्ड आपने छब्बीस सात सौ। इसके भी दो टुकड़े हो गए सर, इसकी भी कॉस्टिंग की बात कर रहा है कितने की, बत्तीस हजार, तो इसमें भी से भी बत्तीस हजार अलग कर दोगे आप, और बाकी कितने बच गए, बत्तीस अलग कर दोगे तो फोर्टी एट। और इस वाले पार्ट को जो कॉस्टिंग था इसको हमने सोल्ड कर दिया। कब सोल्ड किया सर, इसको सोल्ड किया तीस छह दो हजार बीस में, और कितने का बेच दिया इसको, छब्बीस हजार चार सौ रुपए का बेच, सात सौ, छब्बीस हजार सात सौ का बेच दिया। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन में क्या कहता है। एक दस को एडिशन वर मेड बीस हजार, एक दस को एक मशीनरी और खरीद लिया, एक दस दो हजार, कब, एक दस दो हजार बीस में एम थ्री खरीद लिया, that is कितने का खरीद लिया, बीस हजार रुपए का। आगे कहता है depreciation provide ten percent diminishing balance method so the machinery account अठारह से लेके बीस तक का। ठीक है, तो चलिए अब हम depreciation लगाते हैं, और हर बार जो अकाउंटिंग ईयर होगा इकतीस दिसंबर होगा, तो एक को खरीदा तो यहाँ पे इकतीस बारह दो हजार अठारह, रेट दस परसेंट है तो बत्तीस हजार का टेन परसेंट that is बत्तीस सौ, और इस बत्तीस सौ को जब माइनस कर देंगे तो अट्ठाईस हजार आठ सौ। बेचा कब है? तीस छः बीस में, तो अभी तो एक एक दो हजार उन्नीस आया है। इसके बाद इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, सर टेन परसेंट निकाल लिया अट्ठाईस सौ अस्सी, माइनस कर दिया तो आ गया पच्चीस नौ सौ बीस। ये आ गया एक एक दो हजार बीस। बेचा कब है? तीस छः को, तो यानी सर तीस छः दो हजार बीस तक और depreciation लगेगा। तो तीस छः दो हजार बीस तक का अगर depreciation निकाले तो ये बनता है बारह सौ छियानवे, माइनस कर दें तो ये बनता है चौबीस छः सौ चौबीस, चौबीस छः सौ चौबीस। इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं, ये बन गया चौबीस छः सौ चौबीस। इसको सोल्ड कर दिया आपने सर, कितने का बेच दिया? छब्बीस सात सौ। तो आप ध्यान से देखो इस पे प्रॉफिट हो गया दो हजार छिहत्तर का। बाकी ये वाला पार्ट तो कंटिन्यू चलेगा दो हजार कितने तक, बीस पूरा। यानी सर ये वाला पार्ट पहले अड़तालीस हजार, फिर टेन परसेंट यानी अड़तालीस सौ माइनस तिरतालीस दो सौ, फिर टेन परसेंट तिरतालीस बीस, फिर माइनस करेंगे अड़तीस आठ सौ अस्सी, फिर टेन परसेंट लास्ट अड़तीस आठ सौ अट्ठासी माइनस ये बच गया चौंतीस नौ नौ टू। ये देखिए, ठीक है। सेम ऐसे इस वाले पार्ट में हमने उन्नीस को खरीदा है, इसको बीस में बेचा है, तो सबसे पहले इकतीस बारह दो हजार उन्नीस को depreciation लग जाएगा। कितने महीने का लगेगा सर? छह महीने का। तो बारह हजार पे छह महीने का लगेगा छह सौ, बचा कितना माइनस करके ग्यारह हजार चार सौ। फिर ये आ गया एक एक बीस, लेकिन हमने इकतीस तीन को ही बेच दिया, कुछ समय के बाद ही बेच दिया है, तो इस पे depreciation कितना लगेगा हमारा? इकतीस तीन दो हजार बीस। Depreciation लग गया हमारा इतने दिन का टू एटी फाइव। अगर इसमें से माइनस कर दें तो वन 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 फाइव। सोल्ड कितने का क्या? ग्यारह हजार का। सोल्ड कर दिया सर आपने ग्यारह हजार का, तो यहाँ लॉस हो गया। कितने का लॉस हो गया सर? एक सौ पंद्रह। चेक करिए आप, इस पे भी लॉस आ रहा होगा, देखिए, ठीक है। बाकी ये वाला पार्ट है ये तो पूरा ही जाएगा, इकतीस बारह दो हजार उन्नीस।
सर कितना डेप आएगा अट्ठाईस हजार पे? पाँच यानी छह महीने का चौदह सौ माइनस करोगे तो छब्बीस हजार छह सौ। फिर से depreciation लगेगा इकतीस बारह दो हजार बीस और हमें इकतीस बारह दो हजार बीस तक ही करना था, तो कितना लग गया सर इस पे? छब्बीस सौ साठ माइनस जब कर दोगे तो आ जाएगा हमारा तेईस नौ सौ चालीस। रह गया हमारे पास एम थ्री, इस पे तो बस छह महीने का लगाओ काम खत्म, है ना। छह महीने का लगा दो और काम खत्म करो इस पे। तो इकतीस बारह, छह महीने भी क्यों, तीन महीने का बीस हजार रुपये लग गया हमारा पाँच सौ रुपये, तो ये बच गया हमारा उन्नीस हजार पाँच सौ, खत्म। तो अगर आंसर चेक करो तो उन्नीस हजार पाँच सौ, तेईस नौ सौ चालीस और चौंतीस नाइन नाइन टू, तो आंसर आ जाएगा अठहत्तर चार सौ बत्तीस। चेक करो, ठीक है, क्लियर है सभी को ये कैसे हुआ नहीं हुआ? लॉस भी चेक कर लो, इसका लॉस है ये, ये क्या है इसका लॉस है, और ये क्या है इसका दैट इज प्रॉफिट है। ध्यान देना कहीं दोनों को लॉस मान के कर लो, हो जाएगा ये क्वेश्चन पोस्टिंग में। जितने बच्चे लाइव है बता दे फटाफट से, पोस्टिंग में हो जाएगा ये। आज क्लास थोड़ी सी शॉर्ट रखने वाले हैं, कल क्लास लंबी रखेंगे। अलग से हमने मान लिया ना, ये रहा चालीस हजार, हम्म, तभी तो अलग किया मैंने। दूसरा तरीका वर्किंग नोट का नहीं है, देखो दूसरा तरीका आप खुद बना सकते हो, जितने ज्यादा प्रैक्टिस करेगा दूसरा। मैं तो आपको अगर ये तरीका आपको समझ में आ रहा है, भले ही लॉन्ग मेथड है, पहले मेन चीज होता है समझना। शॉर्टकट में तो मैं एक बार कैलकुलेटर पे ही करके दिखा दूं ये हो गया, फिर बोलोगे सर पता नहीं क्या चल रहा है। तो लॉन्ग मेथड आपको समझ में आ गया, इसके बाद प्रैक्टिस करते करते आप अपनी तरफ से दूसरा तरीका निकाल सकते हो। जैसे कि सपोज करो दो पार्ट नहीं करा, बिना पार्ट निकाले ही आपको पता लग जाता है, बीच में कैलकुलेशन करके कर सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है टोटल। ठीक है, इसके बाद कौन सा क्वेश्चन डाउट में था? उन्नीस, ये तो ये रहा नाइनटीन, इसमें क्या डाउट आ गया? हाँ तो ये रहा सामने आंसर, अब देखो ना क्या डाउट है।
एक लाख साठ हजार की मशीन बच रही है। क्वेश्चन कभी ये थोड़ी कहता है कि एक लाख की मशीन एक में बेच रहे हैं, क्वेश्चन तो ये कहता है कि हमने इतने का बेचा, अब आप देखो नुकसान फायदा। बीस हो गया ये, इक्कीस, इक्कीस तो मना ही किया था मैंने शायद। आपका डाउट कैसे है बाईस में बताओ। हाँ वर्किंग नोट कर दें क्या इसका, टेंशन ही खत्म। हाँ चलो मैं वर्किंग नोट कर देता हूँ, मैं कर ही देता हूँ, फटाफट से हो जाएगा। बस पोस्टिंग आपने करना है, ठीक है, ध्यान से करना है पोस्टिंग। कहता है the book value of the plant machinery एक एक अठारह, यानी एक एक दो हजार अठारह। कितने का बुक वैल्यू है हमारा? बीस हजार का। बुक वैल्यू कितने का है सर? बीस हजार का। न्यू मशीनरी फॉर दस हजार रुपए का, एक दस दो हजार अठारह, एक दस दो हजार अठारह, एम टू ये कितने? दो लाख का है। एक मशीनरी खरीदा एक दस दो हजार अठारह में एम टू, दैट इज कितने का? बीस हजार का, नहीं दस हजार है। कितने का खरीदा? दस हजार का। एंड उसके बाद फिर कहता है कि एक दस दो हजार अठारह में के बाद ये फिर से आपने एक सात दो हजार उन्नीस को एक और खरीद लिया, एक सात दो हजार उन्नीस में एम थ्री खरीदा और वो खरीदा दैट इज ट्वेंटी थाउजेंड का। कहता है machinery whose book value, whose book value thirty thousand. Book value का मतलब क्या होता है सर? बुक वैल्यू होता है अगर हम कॉस्ट में से माइनस अगर हम depreciation कर देते हैं, तो अगर कॉस्ट में से अगर हमने depreciation माइनस कर दिया तो जो हमारा बचता है दैट्स कॉल्ड बुक वैल्यू, इसको बुक वैल्यू बोला जाता है। सौ रुपए का एसेट्स था, उसमें से दस रुपए का depreciation घटा दिया तो जो नब्बे बचा, नब्बे को बोलेंगे हम बुक वैल्यू और दस को बोलेंगे कॉस्ट और depreciation. ठीक है, कहता है एक बुक वैल्यू थर्टी थाउजेंड एक एक दो हजार अठारह, यानी सर इसी में से अब पीछे जाने की आवश्यकता नहीं है। वैसे कब से कब तक बोला है बनाने को इसने, कब से कब तक? सोलह से बीस, तो हमें बैक डेट पे जाना पड़ेगा इसके लिए, है ना, इसके लिए बैक डेट पे अठारह से बीस, सोलह आपको कहाँ दिख रहा है फिर? सोलह तो मुझे कहीं डेट भी नहीं दिख रहा था। अठारह से बीस, तो अब हमें बैक डेट पे नहीं जाना होगा, अठारह से बीस, तो इसी के अंदर से बुक वैल्यू का मतलब भैया थर्टी थाउजेंड अलग है और बच गया हमारा वन सेवेंटी।
क्या कहता है, एक एक दो हजार अठारह सोल्ड सोलह हजार का, जो एक चार दो हजार बीस में जिस मशीनरी का बुक वैल्यू एक चार दो हजार, सॉरी एक चार दो हजार बीस, अब machinery whose book value thirty thousand on एक एक दो हजार अठारह सोल्ड सोलह को, यानी ये हिस्सा आपने बेच दिया। ये हिस्सा कब बेच दिया सर? ये हिस्सा बेच दिया आपने एक चार दो हजार बीस में। कितने रुपए का बेच दिया सर? सोलह हजार का। तो डेप लगा लगा के आप चेक कर लोगे, ठीक है। आगे क्या कहता है, depreciation चार्ज सिंस 2018 से स्ट्रेट लाइन मेथड डिसाइड 20 में, 2020 के अंदर डिसाइड किया इन्होंने। तो 2020 में डिसाइड किया कि depreciation rate 20% diminishing balance should be charge. पहले लगा रहे थे हम 10% एसएलएम, तो पुराना मेथड जो था वो क्या था सर, 10% एसएलएम। अब हम नए पे आएंगे 20% डब्ल्यूडीवी, तो वो तो लगाएंगे तो पता ही चल जाएगा। आगे कहता है balance method charge with the आपका प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट। प्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है आगे से ही चलेगा, रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट का मतलब होता है पीछे से चलेगा। रिट्रोस्पेक्टिव हमारे सिलेबस का पार्ट अब नहीं रहा, पहले रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से depreciation लगाया जाता था। अब जब कभी भी बोलेगा हमेशा क्या बोलेगा आपको, प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट। तो प्रोस्पेक्टिव का मतलब आगे से कैलकुलेट करना है आपने। तो आ जाते हैं सर, आगे से कैलकुलेट करना ही करना है। तो सबसे पहले हम depreciation लगाएंगे। अब मार्च का महीना है या 12 है, मशीनरी अकाउंट इकतीस बारह, बारह का चलेगा, मंथ 12 रहेगा ना, तो इकतीस बारह दो हजार अठारह, तो सर पूरे साल का 10% चल रहा है, that is 3000, बचा कितना 27,000। ये एक एक दो हजार उन्नीस, फिर से इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, फिर से 3000 क्योंकि एसएलएम है, तो बचा कितना 24,000। एक एक दो हजार बीस, ठीक 4 दिन बाद 20 में हमने मेथड ही चेंज कर दिया। हमने क्या कहा भैया, इन 2020 हम लगाएंगे डब्ल्यूडीबी, तो भैया यहां पे तो डब्ल्यूडीबी लग जाएगा हमारा, ठीक है ना। 4 महीने के लिए, एक चार को बेचा है तो 4 महीने के लिए डब्ल्यूडीबी लगा देते हैं इसमें, तो 20 तो हमारा यही रहेगा ना, इकतीस बारह बीस। इसको बेचा कब है, 4 में बेचा, ये भी देखो कब बेचा है हमने, तो 4 महीने तो डेप लगाने दो।
चार ने तीन महीने बारह सौ, बारह सौ लग गए इस पे डेप। कैसे लगा सर बारह सौ? चौबीस हजार के ऊपर ट्वेंटी परसेंट डब्ल्यू डी बी आ गया था, इनटू में आपका थ्री बाय ट्वेल्व, ठीक है, माइनस कर देते हैं चौबीस हजार, बाईस हजार आठ सौ, इसको बेच दिया कितने का, लॉस चेक करिए, अड़सठ सौ आ रहा है, बताइए क्या आ रहा है लॉस, सात दो सौ पचास, नहीं एस एल एम सब नहीं आएगा। हम्म, अब ये मेथड अब चेंज किया है, W D B S L M fifty percent, ठीक है। एक नोट भी लिखवा देते हैं इस पे, ये डेट आया। देखो जब कभी भी, क्योंकि फैसला कब हुआ है हमारा डेप्रिसिएशन चेंज करने का, आपका जब भी फैसला हुआ ना दो हज़ार बीस में, तो हमेशा मानना कि वो एंड के लिए अप्लाई होगा, ठीक है। वो क्या मानना है आपको, एंड के लिए अप्लाई होगा। एंड का मतलब सर साल के एंड में, क्योंकि डिसीजन साल के, डेप्रिसिएशन हमेशा कब लगेगा, साल के एंड में। जो मशीनरी उससे पहले बिक गया होगा उसके ऊपर पुराने वाले मेथड से बेच के हम क्या करेंगे, खत्म करेंगे। तो दैट्स वाई यहाँ पे कितने लग जाएंगे, सात सौ पचास, तो ये आ जाएगा इक्कीस, नहीं कितने आ जाएंगे, तेईस दो सौ पचास, सोलह हजार, कितने आ गए बताओ, सात हजार दो सौ पचास, सात हजार दो सौ पचास। सर थ्योरी की पीडीएफ की, हाँ जी ओनली वीडियो है, थ्योरी की पीडीएफ नहीं है। चलिए अगले वाला तो बिका नहीं है, तो इस पे तो सिंपल लग जाएगा इकतीस बारह, तो सर कितने लग जाएंगे, सत्रह हजार, तो एक सत्तर पे टेन परसेंट सत्रह हजार, वन फिफ्टी थ्री। ये क्या आ गया हमारा, ये आ गया अठारह एक एक दो हजार उन्नीस, फिर आ जाएगा इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, फिर से सत्रह हजार।
अब सत्रह हजार माइनस कर दो तो कितने आ गए, वन थर्टी सिक्स थाउजेंड। ये आ गया एक एक दो हज़ार बीस और फिर लगेगा इकतीस बारह दो हज़ार बीस, बीस में चेंज हो गया ट्वेंटी परसेंट लगा दो, यानी सर सत्ताईस दो सौ माइनस कर दो, ये आ गया हमारा one zero double eight double zero. देखिए ठीक है, अब आ जाते हैं इसके ऊपर, दूसरे पार्ट के ऊपर। ये इकतीस बारह दो हजार अठारह सर कितने महीने का, तीन महीने का, तो दस हजार के ऊपर तीन महीने का ढाई सौ, ठीक है ना, तो दस हजार माइनस दो सौ पचास यानी नाइन सेवन फाइव जीरो। एक एक दो हजार उन्नीस, फिर से इकतीस बारह दो हजार उन्नीस में depreciation लगेगा कितना, एस एल एम लग रहा है इसलिए हजार लगेगा, एटी सेवन फाइव जीरो। एक एक दो हजार बीस और इकतीस बारह दो हजार बीस में जाके मेथड चेंज हो गया तो इसके ऊपर सीधा ट्वेंटी परसेंट लग जाएगा, दैट इज सत्रह सौ पचास, और माइनस कर दोगे तो आ जाएगा सात हजार। चलिए इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, छह महीने का लगेगा आपका एक हजार, बचा कितना उन्नीस हजार। एक एक दो हजार बीस और अब आ गया इकतीस बारह दो हजार बीस, अब इसके ऊपर अड़तीस सौ रुपये लगेंगे, पंद्रह हजार दो सौ। ठीक है, टोटल आप आंसर चेक करना चाहते हो तो पंद्रह दो सौ प्लस सात हजार प्लस दस, ग्यारह, एक लाख इकतीस हजार। ठीक है, आंसर चेक करने का जो बैलेंस बचा हुआ है उसको क्या कर लेंगे, टोटल कर लेंगे। देखिए हो गया। और बताइए कौन सा डाउट है, क्योंकि जब तक बेसिक वाला क्वेश्चन क्लियर नहीं होगा ना तो प्रोविजन वाले में आप टिक ही नहीं पाओगे, तो आपको बेसिक एकदम अच्छे से क्लियर होना चाहिए। आगे बढ़े, तेईस हो गए, तेईस तो मना कर दिया था, अब बाईस तक था। चलिए नोट कर लीजिए क्योंकि मैं आज ज्यादा लंबी क्लास नहीं लूंगा। कल सुबह कितने बजे रखें, दस बजे रखें, ग्यारह बजे रखें, बताइए आप बता दीजिए। आठ बजे रखें, दस बजे रखें, ग्यारह, आठ बजे ठीक है, एकदम जल्दी जल्दी निपट जाओगे हैं? अभी कौन सा क्वेश्चन किया हमने, ये रहा सेवनटीन, नोट कर लीजिए, वर्किंग नोट।